Hello everyone, this is Sunil Jangra, your physics educator. Welcome to the channel. तो कैसे आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो आपके जो बोर्ड एग्जाम है बिल्कुल बगल में आ चुके हैं, बगल में इन the sense समझ रहे हो ना भाई साहब कि बिल्कुल पास आ चुके हैं, और जो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है, है ना। बट डरना नहीं है यार, मैं आप लोगों के साथ हूँ। फिजिक्स में बिल्कुल फोड़ के रहेंगे हम, है ना, और सत्तर में से सत्तर लेके आएंगे। जो बच्चे बिल्कुल शुरू से पढ़ रहे हैं उनको पता ही है हम किस तरीके से मेहनत कर रहे हैं यार, ठीक है। हम इस यूट्यूब चैनल पर कर रहे हैं मेहनत, हम फ्री लाइव क्लासेस में कर रहे हैं, ठीक है। तो जो पुराने बच्चे हैं उन सबको पता है कि कितने अच्छे तरीके से हमने मेहनत करी है, ठीक है। और अभी के लिए मैं पंद्रह दिन के ऊपर वीडियो क्यों बना रहा हूँ, हमारा तो एग्ज़ाम चौबीस से है भाई। सुनो एक बात, आपका चौबीस को अगर इंग्लिश का एग्ज़ाम है तो तुम बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस को पढ़ना स्टार्ट कर दोगे इंग्लिश को, ठीक है। और आज ऑलरेडी मेरे ख्याल से पाँच तारीख हो चुकी है ना, तो अगर तुम अगले पंद्रह सोलह दिन भी बाकी सब्जेक्ट्स को दोगे तो अच्छा रहेगा। तो ये पंद्रह दिन इसलिए बोले जा रहे हैं कि भाई तुम्हारे पास सिर्फ और सिर्फ पंद्रह दिन का टाइम है बाकी सब्जेक्ट्स को भी टाइम देने का। और बच्चे यही गलती सबसे ज़्यादा करते हैं कि लास्ट के दिन में आके, मान लो लास्ट के दस या पंद्रह दिन बचे हुए हैं तो सिर्फ एक सब्जेक्ट के, सिंगल सब्जेक्ट के पीछे पड़ जाते हैं। तो भाई सिंगल सब्जेक्ट के पीछे नहीं पड़ना, बट मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से बाकी सब्जेक्ट्स को भी आप लोग टाइम दे रहे होंगे। मेन हमारा फोकस रहेगा कि फिजिक्स को लास्ट के पंद्रह दिनों में कैसे ख़त्म करें, कि कैसे अच्छे से हम उसको रिवाइज़ कर लें, ठीक है बेटा। तो सबसे पहले मैं यही बोलूँगा कि अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, और तुम्हें लगता है कि हाँ सुनील सर हमारी हेल्प करते हैं और मेरे कंटेंट से आप लोगों की एक्चुअल में हेल्प होती है, तो भाई फिर तो आप लोगों को शेयर करना बनता है, ठीक है। तो शेयर ज़रूर कर देना भाई सब सभी बच्चे, ओके। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। और आगे बढ़ाने से पहले जैसे कि मैं हर बार बोलता हूँ कि भाई टेलीग्राम चैनल है मेरा, पर्सनल टेलीग्राम चैनल है Sunil Jangra सर के नाम से बेटा, इसको फटाफट से ज्वाइन कर लो, जिसमें ऑलरेडी पूरे class 12 Physics के नोट्स हैं जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। कैसे हैं? फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसमें फॉर्मूला शीट भी मिलेगी आप लोगों को, चीट नोट्स भी भेजे हुए हैं, चेकलिस्ट भी भेजी हुई है। मतलब चेकलिस्ट में ये है कि कौन कौन से टॉपिक्स आपने हर एक चैप्टर के निपटा दिए, एनसीईआरटी करी है कि नहीं, रिवीजन कितनी बार करी है आपने, पीवाईक्यू कितनी बार करें, सब वो चेकलिस्ट के थ्रू आप लोग कर सकते हो। साथ में मैं फ्री लाइव क्लास लेता हूँ बेटा, उनके लिंक भी आप लोगों को यहाँ पे मिलते हैं। और ये टेलीग्राम चैनल बिल्कुल फ्री है, मतलब ज्वाइन करना तो फ्री है ही है, साथ में जितना भी ये मटेरियल है उसको एक्सेस करना भी बिल्कुल फ्री है, ठीक है। ऑलरेडी इसमें मतलब साठ हज़ार बच्चे होने वाले हैं, ठीक है। तो तुम लोग भी जुड़ जाओ। जब हम प्रिपरेशन कर रहे होते हैं ना तो कोई चीज़ की कमी नहीं रहनी चाहिए। अब क्या होता है कि मैं इस इस चैनल पे वीडियो डालता हूँ फिजिक्स की, मैं दूसरे प्लेटफॉर्म पे भी पढ़ाता हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाता हूँ, तो वो क्लासेस तुम्हारी मिस ना हो। तो इसलिए इस टेलीग्राम चैनल को फटाफट से ज्वाइन कर लेना, जिसमें सब कुछ आप लोगों को फिजिक्स के रिगार्डिंग मिल रहा होता है, ठीक है। चलो, और ये मैं हर वीडियो में बताता हूँ भाई सब, क्योंकि बहुत ज़्यादा फायदा देगा तुम्हें। लास्ट के दिनों में देखना, मतलब जो बच्चे शुरू से लगे उनको तो पता ही है कि इसमें बहुत कुछ आया हुआ है इस टेलीग्राम चैनल के अंदर। और लास्ट के दिनों में भी देखना जब हमारी मैराथन चल रही होगी, वन शॉट चल रहे होंगे, ओके। चलो, तो अभी बचे हुए यार लगभग लगभग हमारे पास पंद्रह दिन, और जैसा कि मैंने बोला है कि बीस से तुम इंग्लिश को स्टार्ट कर दोगे, बीस मतलब इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस को आप चौबीस चौबीस को तो इंग्लिश है ही है, तेईस तक आप इंग्लिश पढ़ रहे होंगे। और पढ़ना भी चाहिए यार, इतने दिन तो आप लोगों को देने भी पड़ेंगे, क्योंकि इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको हम शुरू से नहीं पढ़ रहे होते, लास्ट के दो महीनों में आके थोड़ा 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 सा पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो चार दिन तो आप लोगों को देने ही पड़ेंगे। तो कहने का मतलब आप लोगों के पास मोटे मोटे जो है भाई साहब पंद्रह दिन ही बचते हैं। कितने दिन बचते हैं भाई साहब? पंद्रह दिन ही बचते हैं। तो इन पंद्रह दिनों में अब हमें क्या करना है? देखो यार, मैंने पहले बोला कि हमें सिर्फ और सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ Physics पढ़नी है, ठीक है, या सिर्फ और सिर्फ हमें केमिस्ट्री पढ़नी है, या सिर्फ और सिर्फ हमें मैथ या बायो पढ़ना है, ठीक है। मैं आप लोगों को एक चीज़ बोलूँगा, आप लोग किस तरीके से कर सकते हैं। इन पंद्रह दिनों के अंदर, ये जो पंद्रह दिन है, इन पंद्रह दिनों के अंदर आप बाकी सब्जेक्ट्स को भी साथ लेकर चलें, जैसे Physics हो गया, केमिस्ट्री हो गया, मैथ्स या बायो जो भी आप लोगों के पास, और साथ में इंग्लिश। क्या सर डेली चार सब्जेक्ट निपटा सकते हैं हम? देखो यार, अगर तुम चाहते हो कि हम बहुत अच्छा स्कोर करें और हाँ तुम्हारे अंदर दम है कि हाँ सर मैं पढ़ने के लिए तैयार हूँ और मैं इन दिनों में, लास्ट के दिनों में पढ़ के बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना चाहता हूँ, तो, तो यार चार सब्जेक्ट कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। लेकिन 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 थम जाओ, थम जाओ भाया, थम जाओ। मैं आप लोगों को क्या बोलूँगा कि आप लोग किस तरीके से इन पंद्रह दिनों को डिवाइड करो। Physics ज़रूर पढ़ें, केमिस्ट्री भी पढ़ें, बायो या इंग्लिश के अंदर आप चॉइस रख लीजिए, ठीक है। क्योंकि देखो इंग्लिश को हम लास्ट के चार दिन मतलब बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस को भी पढ़ रहे होंगे, तो आप क्या कर सकते हो, आप साथ में इस तरीके से करो कि एक दिन आप या तो बायो और मैथ्स को दो, एक दिन, मतलब एक दिन का मतलब ये नहीं पूरा दिन, मतलब जैसे कि अगर मान लो मैं एक दिन में दस से बारह घंटे अगर सेल्फ स्टडी करूं, ठीक है, दस से बारह घंटे अगर मैं सेल्फ स्टडी करूं तो इसका मतलब चार चार चार, ठीक है, ठीक है, ऐसा हो सकता है। या मैं ऐसा कर सकता हूँ कि भाई चार घंटे मैं Physics को दे रहा हूँ, तीन घंटे यहाँ दे रहा हूँ और तीन घंटे मैं यहाँ दे रहा हूँ, ठीक है, ऐसा हो सकता है। मतलब डिवीज़न तुम्हारे हाथ में है। तो करना क्या है भाई, मान लो चार घंटे मैंने Physics पढ़ ली, तीन घंटे मैंने केमिस्ट्री पढ़ ली, अब तीन घंटे मैं क्या करूँगा, या तो बायो पढ़ रहा हूँ अगर मेरे पास बायो है, या मैं मैथ्स पढ़ रहा हूँ अगर मेरे पास मैथ्स है। फिर नेक्स्ट डे मैं क्या करूँगा, सेम वही रूटीन फॉलो करूँगा, लेकिन नेक्स्ट डे मैं बायो एंड मैथ्स की जगह मैं इंग्लिश को कर रहा हूँ तीन घंटे। ऐसा ही आप लोग ये चीज़ को हर एक एक दिन छोड़ के बायो और इंग्लिश या मैथ या इंग्लिश कर रहे होंगे, लेकिन Physics एंड केमिस्ट्री को आप साथ ले सकते हैं। हाँ, ऐसा भी हो सकता है कि क्या पता तुम्हारी जो है भाई साहब <coughs> सॉरी कि बायो एंड मैथ्स अच्छे हो, केमिस्ट्री उतनी अच्छी ना हो, है ना। तो इसलिए मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि भाई हाँ, केमिस्ट्री को आप डेली पढ़ो। अगर तुम्हारा केमिस्ट्री अच्छा है, बहुत अच्छा, बायो उतना अच्छा नहीं है या मैथ उतना अच्छा नहीं है, तो इसको आप इसके साथ चॉइस रख सकते हैं। इवन अगर तुम्हारा Physics उतना अच्छा है तो आप इसकी चॉइस इसके साथ रख सकते हैं, ठीक है। कहने का मतलब इनके लास्ट दिनों में हमें जो हमारे मोटे मोटे सब्जेक्ट्स होते हैं, मतलब जो हाई वेटेज के भी होते हैं, हाई वेटेज के वो तो बराबर ही होते हैं, मतलब जो मुश्किल माने जाते हैं उनको बराबर प्रायोरिटी देनी है भाई साहब। सबको साथ लेके चलना, ये नहीं कि बस मैं तो पूरे अगले पंद्रह दिन या तो फिजिक्स ही पढ़ रहा हूँ या फिर केमिस्ट्री पढ़ रहा हूँ भाई साहब, या सिर्फ मैथ्स पढ़ रहा हूँ। नहीं भाई नहीं, ये गलती मत करना। अगर ये गलती करी तो डेफिनेटली डूब जाओगे, ठीक है। तो अभी फिजिक्स के बारे में बात कर लेते हैं कि क्योंकि मैंने बोला कि यार हम फिजिक्स पे ज़्यादा फोकस कर रहे होंगे, तो ध्यान से सुनना यार। अब जैसे कि मैंने बोला कि लगभग लगभग आप चार घंटे या साढ़े तीन घंटे यार फिजिक्स को दे रहे हो डेली, आप साढ़े तीन घंटे जो है भाई साहब फिजिक्स को दे सकते हैं। अगर मान लो अगर मान लो यार तुम पंद्रह दिन, अगर पंद्रह दिन मैं एक बार मल्टीप्लाई कर दूँ फिफ्टीन इंटू थ्री पॉइंट फाइव, अगर तुम पंद्रह दिन साढ़े तीन घंटे पढ़ते हो, वैसे तो ज़्यादा पढ़ना चाहिए तुम्हें, चार घंटे फिजिक्स को देने चाहिए, तो भाई तुम्हारे पास लगभग लगभग फिफ्टी टू पॉइंट फाइव आवर्स बनते हैं। कितने घंटे बनते हैं भाई साहब? पचास घंटे बनते हैं। और इस टाइम पे होता क्या ना कि बच्चों का सिलेबस मोस्टली कंप्लीट हो चुका होता है। उन्हें करना क्या होता है, उन्हें एक तो भाई इन लास्ट के दिनों में पूरी की पूरी रिवीजन कर लेनी चाहिए, उनके जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं जो उन्होंने पहले करे हैं उनको भी अच्छे से रिवाइज करना चाहिए, और दो से तीन सैम्पल पेपर भाई साहब उन्हें लगाने चाहिए, ठीक है। तो सर ये बावन घंटे बन रहे हैं, तो कैसे करेंगे फिर इनको? तो मैं एक चीज़ देखो यार, एक चीज़ देखो, अगर तुमने सिलेबस को पूरा किया हुआ है, अगर तुमने सिलेबस को एक बार पढ़ा हुआ है, अपने नोट से पढ़ा है, वन शॉट से पढ़ा है, कहीं से भी पढ़ा है, अपने टीचर से पढ़ा, कहीं से भी पढ़ा है भाई साहब, तो तुम अगर दोबारा पढ़ रहे हो तो ज़्यादा से ज़्यादा तुम्हें पंद्रह घंटे जो हैं या सोलह घंटे लगा लो यार, या बीस घंटे लगा लो, ठीक है। चलो मान लो मैंने बोला कि बीस घंटे, आप लोग बीस घंटे जो हैं उसमें आप अपनी सिलेबस की रिवीजन कर रहे हो। सिलेबस की क्या कर रहे हो भाई साहब? रिवीजन कर रहे हो। तो आप लोगों के पास थर्टी टू पॉइंट फाइव आवर्स बच जाते हैं। कितने बच जाते हैं? थर्टी टू पॉइंट फाइव आवर्स बच जाते हैं। ओके, अब मैंने बोला कि आप लोगों को दो या तीन सैम्पल पेपर लगा लो। दो या तीन का मतलब क्या है कि नौ घंटे, मान लो अगर मैं एक सैम्पल पेपर तीन घंटे में सोल्व करूंगा, ठीक है, तीन तीन सैम्पल पेपर कितने में होंगे? नौ घंटे में होंगे। तो नौ घंटे में और निकाल देता हूँ, तो भाई इक्कीस पॉइंट पाँच बन गए। हाँ, इक्कीस पॉइंट पाँच बनने वाले हैं। बारह में से नहीं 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 भाई नहीं, तेईस बनने वाला है, ठीक है, तेईस पॉइंट पाँच देख लो ना, twenty three point five nine add करो तो पॉइंट फाइव ऐसा ही, नौ तीन बारह हो गया और ये दो हो गया, ठीक है, सही है भाई। अब तेईस घंटे भाई साहब तुम्हारे पास रिवीजन करने के हैं, तेईस घंटे तुम्हारे पास रिवीजन करने के हैं। रिवीजन किस चीज़ की करें भाई साहब? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की, जितना हो सके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करो। कितने साल तक के करें? पाँच साल तक के जरूर करने हैं। साथ में अगर तुम्हारे पास टाइम बचता है तो एनसीईआरटी के सोल्ड एग्जाम्पल जरूर कर लेना, एनसीईआरटी के सोल्ड एग्जाम्पल जरूर कर लेना, ठीक है। सर आपने ये तरीका तो बता दिया कि किस किस तरीके से हम स्लॉट्स डिवाइड कर सकते हैं और कैसे हमें पढ़ना चाहिए, लेकिन कैसे सिलेबस को रिवाइज करें भाई साहब? देखो, मैं ये नहीं बोलूँगा तुम्हें कि भाई वन शॉट ही देखो, ठीक है, मैं ये नहीं बोलूँगा कि भाई वन शॉट ही देखो, तुम्हें जैसा सही लगे, तुम्हें जैसा भी सही लगे। मान मान लो तुमने जैसे जब पहले सिलेबस पूरा किया ना, तो उस सिलेबस को तुमने जब पूरा किया होगा तो कुछ ना कुछ चीज़ें नोट की होंगी।
वो चैप्टर पहली बार में अगर तुम्हें पाँच घंटे में पढ़ा तो अब उस पर इतना टाइम नहीं लग रहा होगा। तो तुम अपने पढ़ाए हुए टीचर से, जब जैसे तुमने अपने टीचर से पढ़ा है, ठीक है, उससे जो भी नोट्स बनाए होंगे, ठीक है, या खुद से जो भी नोट्स बनाए होंगे, भाई उनसे रिवाइज़ कर लो, उनसे क्या कर लो, रिवाइज़ कर लो, क्योंकि यार हमें ओवरव्यू लेना है किस टॉपिक में किस तरीके से है, ये चैप्टर किस तरीके से आ रहा है, ये कितने मार्क्स का आ रहा है, एंड मार्क्स के अकॉर्डिंग टाइम डिस्ट्रीब्यूट करो। मान लो जैसे कि आप सबको पता है कि हमारा जो मैग्नेटिज्म एंड मैटर है वो सिर्फ एक नंबर का आ रहा है, न्यूक्लियाई सिर्फ एक नंबर का आ रहा है, है ना। तो इन चैप्टर्स को तुम समझ सकते हो कि यार एक एक घंटे दो दो घंटे में निपट जाएंगे ये चैप्टर, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। तो मैंने पहले बोल दिया आप लोगों को कि अपने नोट से रिवाइज़ कर लो, तुम्हें लग रहा है कि हाँ नोट सफिशेंट है तो उनसे रिवाइज़ कर लो भाई। तुम्हें लगता है नहीं यार नोट से मुझे कोई टीचर चाहिए तो टीचर से रिवाइज़ करवा लो अपने अपना जो भी फिजिकल सेंटर में तुम जहाँ भी जाते हो ऑफलाइन में, वहाँ से अपने टीचर को बोलो कि सर ज़्यादा क्लासेस लगाओ हमारी, पूरा सिलेबस करा दो दस बारह दिन के अंदर, तीन तीन घंटे लगाओ और या सात आठ दस दिन के अंदर निपटा दो सब कुछ, ठीक है, ऐसे बोल सकते हो। या फिर तुम वन शॉट वीडियोस को देख सकते हो, वन शॉट वीडियोस को देख सकते हो। अब जैसे कि मैंने एक वीडियो डाला हुआ है चौबीस घंटे वाला, यार बिल्कुल बढ़िया तरीके से रिवीजन हो जाएगी आप लोगों की अगर आप उसको वन पॉइंट फाइव एक्स पे या फिर या फिर उसको आप टू एक्स पे देखते हो। और टू एक्स पे देखने का ना फ़ायदा हो जाएगा, क्यों हो जाएगा? क्योंकि तुमने चीज़ें पहले पढ़ी हुई हैं, पहले चीज़ें तुमने पढ़ी हुई है और मैं थोड़ा स्लो भी पढ़ा रहा हूँ उसके अंदर, तो इतना तेज़ भी नहीं होगा, ठीक है। तो एक आइडिया हो जाएगा आप लोगों को रिवीजन का। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने करवाए हुए हैं, बट मैं ये नहीं बोलूँगा कि वही कर जाना, मैं ये बोलूँगा कि यार तुम खुद से खुद से करो यार, खुद से मीन्स खुद से प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करो। कितने साल तक के? पाँच साल तक के जरूर करने हैं, ठीक है। अगर तुम्हारे प्रीवियस ईयर जल्दी हो जाते हैं, मान लो तेईस घंटे मैंने बोले हैं, अगर तेरह घंटे में तुम्हारे प्रीवियस ईयर हो जाते हैं भाई साहब, अगर मान लो तुम एक दिन, मान लो आज मैं एक चैप्टर कर रहा हूँ, उसके प्रीवियस ईयर मैं एक घंटे में पूरे कर रहा हूँ, तो यार कोई ये नहीं हो जाएगा या डेढ़ घंटे में पूरा करो, कोई ऐसी बात नहीं होगी कि यार ये कुछ मैं गलत तो नहीं कर रहा, नहीं भाई, क्योंकि तुमने पहले सिलेबस पढ़ रखा है, पहले एक बार प्रीवियस ईयर देखे भी हैं, ठीक है। तो खुद से करो यार, रिवीजन करो, राइटिंग प्रैक्टिस जरूर करो। सैम्पल पेपर जैसे कि मैंने बोला कि दो या तीन जरूर लगाना, अपनी टाइम के अकॉर्डिंग मैनेज कर लेना, ठीक है। तो इस तरीके से हमें अगले पंद्रह दिन के अंदर फिजिक्स पढ़नी है। बट सर अगले पंद्रह दिन में फिजिक्स को मतलब कैसे कवर कैसे करें, cover cover in the sense कि आपने बता दिया कि इस तरीके से पढ़ना, आपने बता दिया कि नोट से पढ़ लें, वन शॉट से पढ़ लें, टीचर से पढ़ लें, लेकिन कैसे भाई? सबसे पहले डेली टारगेट बनाओ। डेली टारगेट का मतलब कि भाई आज मैं एक चैप्टर उठा रहा हूँ, चैप्टर फर्स्ट उठा रहा हूँ, ठीक है, इसको चार घंटे में देने वाला हूँ, चार घंटे में से दो घंटे मुझे लगेंगे इसकी थ्योरी पढ़ने में और दो घंटे लगेंगे मुझे इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने में, या प्लस जो एनसीईआरटी के क्या है, प्लस एनसीईआरटी के जो भी सॉल्व एग्जाम्पल हैं। अगर आपके पास टाइम है तो करने चाहिए, ठीक है, अगर टाइम है तो कर लेना एक बार, ओके। उसके बाद जैसे मैंने बोला यार आपको स्लॉट्स में पढ़ना है, मतलब अगर चार घंटे तुम दे रहे हो फिजिक्स को तो ये नहीं है कि लगातार चार घंटे बैठ गए, नहीं, इसको आप तोड़ लो।
तोड़ लो, स्लॉट्स में तोड़ लो। मान लो डेढ़ घंटे का एक स्लॉट बना लिया, डेढ़ घंटे का एक बना लिया, एक घंटे का एक बना लिया, तो बीच में पाँच सात मिनट का एक रेस्ट हो, पाँच सात मिनट का एक रेस्ट हो भाई साहब। इससे क्या होता है, इससे क्या होता है यार, हम जब लगातार पढ़ रहे होते हैं ना, ठीक है, लगातार अगर हम पढ़ रहे होते हैं, मान लो चार घंटे में पढ़ रहे हो तो बोर हो जाएंगे, बोर हो जाएंगे और दिमाग भी बोर हो जाएगा, तो बाकी सब्जेक्ट नहीं पढ़ पाओगे फिर उसी दिन। तो बॉडी फ्रेश रहे, तुम्हारा मन लगा रहे पढ़ाई के अंदर, तो इसलिए तुम्हें क्या करना भाई, स्टडी जो है वो अपनी स्लॉट्स के अंदर करनी है, ठीक है। डेली टारगेट बनाओ, उनको अचीव करो। सोने से पहले, रात को सोने से पहले अगले दिन का एक प्लान तैयार करके सो जाओ कि कल हाँ यार ये चैप्टर करना है, उसके ये ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ये ये फॉर्मूला रिवाइज करना है, या फिर उसमें चैप्टर में इतनी डेरिवेशन है तो वो रिवाइज करनी है, ठीक है भाई। डेली टारगेट बनाओगे, डेली उनको अचीव करोगे तो ही कुछ होने वाला है। जो भी बच्चा शुरू से पढ़ रहा है, अगर लास्ट के दिनों में भाई साहब रिवीजन एंड प्रैक्टिस अगर वो छोड़ देता है, वो दोबारा उसी लेवल पे आ जाएगा जब वो क्लास ट्वेल्थ में एंटर हुआ था, उसी लेवल पे, क्योंकि उसको दोबारा से सब कुछ याद करना पड़ेगा। तो इसलिए प्रैक्टिस करना ज़रूरी है, रिवीजन करना ज़रूरी है। और मैं कहूँगा कि यार रिटन प्रैक्टिस ज़रूर करें, मतलब कोई अगर न्यूमेरिकल है ना तो उसको हवा में मत पढ़ना, उसको खुद सॉल्व करके देखो, उसको खुद से सॉल्व करके देखो। अगर कोई डायग्राम है, अगर कोई डायग्राम है तो उसको बना के देखो। अगर कोई डेरिवेशन है, अगर कोई डेरिवेशन है तो उसको इन शॉर्ट, इन शॉर्ट शॉर्टकट में, जैसे ऐसे पेज के ऊपर रफली कि ये फॉर्मूला ऐसा होगा, इसके बाद ये स्टेप आएगा, इसके बाद ये स्टेप, इसके बाद ये स्टेप, इसके बाद ये स्टेप। भाई साहब ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आप लोगों की, ठीक है। कई बच्चे क्या करते हैं, मान लो टीचर ने डेरिवेशन पढ़ा दी, मान लो मेरी वीडियो से डेरिवेशन कर ली, भाई साहब उसके बाद पता क्या करेंगे, बस सर होगी डेरिवेशन तो होगी मेरी। भाई प्रैक्टिस तो कर लो, प्रैक्टिस करोगे तो ही कुछ होगा। रिटर्न प्रैक्टिस जब तक नहीं करोगे ना भाई साहब तब तक कोई फ़ायदा नहीं है। रिटर्न प्रैक्टिस करो, लिख के देखो, कोई न्यूमेरिकल है अगर तो बिल्कुल आसान है कि पता है यार ये वैल्यू है, ये फॉर्मूला सिर्फ पुट करने से हो जाएगा, तो हाँ वो तो तुम बोल सकते हो हाँ यार ये हो गया। लेकिन कुछ अगर लॉजिकल क्वेश्चन पूछा गया तो उस लॉजिकल क्वेश्चन को खुद से करके देखो। एंड उनको एक बात और, जो भी पी वाई क्यू, जो भी न्यूमेरिकल, जो भी पी वाई क्यू या जो भी न्यूमेरिकल या कोई भी एन सी ई आर टी का सोल्ड एग्जाम्पल तुम्हें अगर मुश्किल लगे तो उस पर स्टार बना लेना, ठीक है, और उनको निपटाते जाना, ताकि बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन जिस दिन कर रहे होंगे ना, पाँच दिन तुम्हें मिल रहे हैं, उन पाँच दिनों में उन स्टार वाले क्वेश्चंस को करके जाना जो तुम्हें लग रहे हैं कि हाँ यार ये थोड़े से दिक्कत दे रहे थे और ये थोड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट भी लग रहे हैं, तो उनको सबसे पहले करना, ठीक है। तो बीस दिन में आप इस तरीके से करोगे, और जैसा मैंने बोला कि बीस से तो आप इंग्लिश भी स्टार्ट कर दोगे, बट पैरेलल भी आप किस तरीके से चला सकते हो अल्टरनेट डे पे, वो मैंने तुम्हें बता दिया भाई साहब, ठीक है। बस मैं यही बोलूँगा यार कि लास्ट हमारी ये लड़ाई है बोर्ड्स दो हज़ार तेईस के लिए, और माँ बाप का पैसा लगा हुआ है आप लोगों के, एंड तुम्हारा खुद का टाइम लगा है, मैंने आप लोगों के साथ मेहनत की है, तो क्यों ना इस मेहनत को और जो है भाई इसका रिज़ल्ट किया जाए, बहुत अच्छा रिज़ल्ट लेके आया जाए। तो बस मैं यही बोलूँगा कि ओ, कि यार ये लास्ट के कुछ दिन हैं, इनमें अगर आप अच्छा कर लेते हो तो एक अच्छा कॉलेज तुम्हें मिल जाएगा, और अच्छा कॉलेज अगर तुम्हें मिलता है तो कल को एक बढ़िया मतलब फ्यूचर तुम्हारा बन रहा होगा, है ना। ओके, तो आई होप कि ये सेशन, ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा। एंड अगर आप लोगों को लगता है कि मेरी वीडियो से आप लोगों की हेल्प होती है तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स तक शेयर ज़रूर कर देना एंड लाइक भी कर दिया करो यार, ठीक है। इन दोनों चीज़ों में कोई भी पैसा नहीं लगता है ना। तो बस यही समझाना था तुम्हें इस वीडियो में कि किस तरीके से अगले पंद्रह दिनों में तुम्हें पढ़ना चाहिए, और मैं आप लोगों के साथ हूँ, मिल के फोड़ेंगे बोर्ड्स को। कल से हम एक नया बैच शुरू कर रहे हैं जिसका लिंक मैंने इससे पहले वाली जो वीडियो था उसके अंदर दिया है। मतलब एक बैच जो मैं लेके आ रहा हूँ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसमें वन शॉट के थ्रू आप लोगों की पूरी की पूरी रिवीजन करवाने वाला हूँ, ठीक है। चलिए, तो आई होप ये वीडियो, ये सेशन आप लोगों को अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिएगा। सो बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।